चलो welcome to Autoresponder. और आज हम बात करेंगे कि कैसे आप लीड मैनेजमेंट टूल यूज़ करके या लीड मैनेजमेंट ऑप्शन यूज़ करके आप अपने leads को प्रॉपरली मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है लॉगिन पर। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आप डैशबोर्ड में जाएंगे, आपको लॉगिन करना है with your user ID and password. तो जैसे ही आप लॉगिन में लॉगिन आईडी पासवर्ड डालेंगे तो आप डैशबोर्ड पर जाएंगे। अब मैं आपको समझाता हूँ लीड मैनेजमेंट का पूरा कॉन्सेप्ट क्या है। तो लीड मैनेजमेंट का मतलब यहाँ पे हम एक लीड को प्रॉपरली किस तरीके से मैनेज करते हैं, उसकी क्या लीड वैल्यू है, कन्वर्ट हुई है या नहीं हुई, अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, लीड कहाँ से आई है, टोटल आपकी कितनी leads आ गई हैं, लीड के सोर्सेस क्या थे, किस ली, उस लीड को किस किस सेल्स वाले को आपने असाइन किया है, उस लीड की फॉलोअप और अदर एक्टिविटी क्या है, टास्क क्या है, ये सारी के सारी आप Lead Management System के अंदर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे जो लीड का सिस्टम, लीड का जो ऑप्शंस अवेलेबल है वो है टोटल लीड वैल्यू। यहाँ पे जो भी आपकी leads आई होंगी वो सारी की सारी उन leads की आप यहाँ पे वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं। मान लीजिए दस लीड आई है तो दस लीड पर लीड की वैल्यू एक हज़ार है तो वो लीड की टोटल वैल्यू यहाँ पे आएंगी। तो दस लीड के हिसाब से एक हज़ार एक हज़ार रुपये के हिसाब से दस लीड की जो वैल्यू वो टेन थाउजेंड यहाँ पे आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल leads, जितनी भी leads आपने रिसीव की हैं वो यहाँ पे टोटल काउंट आपको शो होगा। इसके बाद तीसरा ऑप्शन है कन्वर्टेड leads वैल्यू। जितनी भी leads आपके पास आई हैं उनमें से अगर आपने दो, तीन, पाँच जितनी भी लीड कन्वर्ट की हैं उसका एक एक्स अमाउंट होगा, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, वो जो टोटल होगा वो आपका यहाँ पे डिस्प्ले होगा। इसके अलावा यहाँ पे दिए available S M S credit. Available S M S credit एक डिफरेंट पार्ट है जो हम दूसरे वीडियोस में कवर करेंगे। इसके बाद फिफ्थ ऑप्शन है अपॉर्चुनिटी का। जो भी आपकी लीड आई है, जो सबसे सपोज आपके पास दस लीड आई हैं जिसमें से पाँच लीड ऐसी हैं जिसपे आपको एक कंफर्मेशन आ गया है कि ये लीड फ्यूचर्स में फ्यूचर में कन्वर्ट हो जाएंगी और उनकी जो वैल्यू है वो मान लीजिए पाँच लीड की एक हज़ार रुपये के हिसाब से पाँच हज़ार रुपये, तो जो अपॉर्चुनिटी वैल्यू है वो आपकी यहाँ पे शो होगी। यहाँ पे दिया है today's lead for the day, आपको कितनी लीड रिसीव हुई है वो सारी की सारी लीड यहाँ पे आपको दिखेंगी। और ये काउंट जो है वैल्यू नॉट डिफाइंड, ये वो काउंट है जहाँ पर आपके टीम मेंबर या किसी भी सेल्स पर्सन ने उन leads पर काम नहीं किया है, मतलब उसकी कोई वैल्यू डिफाइन नहीं की हुई है। राइट हैंड साइड पर आप एक एक, एक ग्राफ देख सकते हैं, चार्ट देख सकते हैं कि कितनी जो leads थी वो कन्वर्ट हो गई हैं, उसमें से आ, कितने की अपॉर्चुनिटी है, कितने पे काम नहीं हुआ है, टोटल की लीड की वैल्यू क्या है, ये सारा का सारा आपको दिखता है। अब हम इसको और डिटेल में समझेंगे। चलते हैं leads के अंदर, जहाँ पे हम अपनी leads को मैनेज करेंगे सारी की सारी। तो जैसे ही आप leads वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, राइट हैंड साइड पर आपको ऐड लीड का एक ऑप्शन मिल जाएगा। मतलब अगर आपके किसी भी you know चाहे शॉप है, चाहे कोई मॉल है, कोई शोरूम है, आप किसी इवेंट में जा रहे हैं, आपके रिसेप्शन पे कोई लीड आती है तो आप मैनुअली इस लीड को यहाँ पे सिंपली क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे नाम, डेट, टाइम, यहाँ पे आप उसका email ID, phone number, then company का नाम, सिटी, एड्रेस, सब्जेक्ट। और द बेस्ट पार्ट ये है कि आप उस लीड को मैप भी कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर, किसी पर्टिकुलर इंटीग्रेशन के अंदर। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि ये जो लीड है वो फॉर एग्जांपल मेरे एक टेलीकॉलिंग के थ्रू आई है तो वो मैं यहाँ पे मैप कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं, कैटेगरीज बना सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली leads को मैप भी कर सकते हैं अगर आप मैनुअल कोई लीड ऐड कर रहे हैं। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ राइट हैंड साइड टॉप पर असाइन। अगर आपको कोई लीड असाइन करनी है किसी पर्टिकुलर एग्जीक्यूटिव को तो वो भी आप कर सकते हैं। तो आपको क्लिक करना है असाइन पर। असाइन पर जैसे क्लिक करेंगे आपके पास लिस्ट आ जाएगी leads की, तो कौन सी leads आपको असाइन करना है किस सेल्स एग्जीक्यूटिव को। बट आपको याद रखना है कि अगर आपकी सेल्स टीम क्रिएटेड नहीं है तो आप ये लीड असाइन नहीं कर पाएंगे। वो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सेल्स टीम क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको टिक करना है जो भी लीड को आपको असाइन करना है, ठीक है। अब मान लीजिए मैंने ये मुबारक अली जी की एक लीड आई है, इस लीड को मैं असाइन करना चाहता हूँ किसी सेल्स पर्सन को। तो जैसे ही मैं इस असाइन लीड पे क्लिक करूँगा एक पॉपअप आएगा जहाँ पे मैं अपने सेल्स एग्जीक्यूटिव को चूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ कि ये मेरी लीड, मेरी ये लीड मेरे को अंजलि श्रीवास्तव को असाइन करना है। और जैसे ही मैं इस सबमिट बटन पे क्लिक करूँगा तो ये जो लीड है, ओके, तो ये lead I think already assign थी आई थिंक अंजलि को, इस वजह से ये समथिंग वेंट रॉन्ग बता रहा, बता रहा है। मैं इसको वापस से टिक करता हूँ, असाइन लीड पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे जाके और मैं इसको ले लेता हूँ मानसी खत्री को एंड then सबमिट करता हूँ। तो ये देखिए रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है। तो अब ये जो लीड है, ये जो मुबारक अली जी की जो लीड है, ये मैंने असाइन कर दी किसको, मानसी को। मैं आपको दिखाऊंगा वो कैसे दिखेगी कि किसको असाइन है। अब हम वापस leads में जाएंगे। ऑटोमेटिक असाइन का एक ऑप्शन है ये, जो कि एक बहुत ही शानदार एंड बेस्ट ऑप्शन है। आपको सिंपली क्लिक करना है ऑटोमेटिक असाइन पर। अब आप कैटेगरी और इंटीग्रेशन के हिसाब से भी इस लीड को मैनेज कर सकते हैं और असाइन कर सकते हैं। से सपोज अगर आपके पास जस्ट डायल से कोई लीड आ रही है और वो लीड आप किसी पर्टिकुलर सेल्स पर्सन को ऑटोमेटिकली एलोकेट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको इंटीग्रेशन चूज़ करना है और उसका नाम चूज़ करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ कपिल को और मैं सबमिट करूँगा तो जस्ट डायल से जो भी लीड है वो कपिल के पास असाइन हो जाएंगी आने वाले टाइम में। ऐसे करके आप जो भी आपको असाइन करनी है वो leads की कैटेगरी आप चूज़ कर सकते हैं और सेल्स पर्सन को असाइन कर सकते हैं। आप एक साथ दो भी कर सकते हैं। जैसे मैंने जस्ट डायल असाइन कर दिया, अब मेरे को फेसबुक भी उसी को असाइन करना है तो मैं फेसबुक भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप कैटेगरी के हिसाब से, इंटीग्रेशन के हिसाब से leads को असाइन कर सकते हैं। यहाँ पे एक और ऑप्शन है लीड मैनेजमेंट के अंदर जिसको बोलते हैं सेंड कोटेशन। अगर मैं सेंड कोटेशन पे क्लिक करता हूँ तो मैं कोटेशंस भी सेंड कर सकता हूँ या उसकी पूरी डिलीवरी रिपोर्ट भी चेक कर सकता हूँ कि किसको ये मैंने भेजा, किसके पास ये गया है। ये सारी की सारी चीज़ें मैं यहाँ से देख सकता हूँ। मैं अगेन वापस leads पे आऊँगा। leads पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं शो, तो आप काउंट देख सकते हैं 20, 50, 100, जितनी भी आपको लीड का काउंट देखना है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप इस डेटा को एक्सेल में या कॉपी भी कर सकते हैं, एक्सेल में डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है इंटीग्रेशन, देन दिया है नेम एंड देन दिया है स्टेटस, कि ये जो लीड आई है ये किस सोर्स से आई है। मतलब इंटीग्रेशन जो था वो हमारे वेबसाइट के साइनअप से लीड आई थी।
यहाँ पे अभी मैंने आपको रिसेंटली बताया था कि इस लीड को आ, मैंने मानसी खत्री को असाइन किया था, तो ये उसका डिटेल आ गया है, उनको असाइन हो गई है। ये इस, इस, इस लीड का जो मेन स्टेटस है अभी कोल्ड है। इस लीड का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो ये है, इसका जो स्टेटस है एक्टिव है, ये ईमेल आईडी है और आप यहीं पर इस पर्टिकुलर लीड के लिए कोई रिमार्क भी डाल सकते हैं। तो जैसे कि मैंने लिख दिया यहाँ पे टेस्टिंग, ओके, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ओनली फॉर डेमो, और यहाँ पे जैसे ही मैं बाहर क्लिक करूँगा तो ये रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली हो जाएगा। अब अगर मेरे को इस पर्टिकुलर लीड की, मान लीजिए आपके सेल्स पर्सन ने इस लीड से लीड पे बात की है और उनको लगता है कि ये लीड मेरे काम की लीड है और मैं इस पर्टिकुलर लीड पे एक टेंटेटिव अमाउंट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, तो मैं सीधे पेन टूल पे क्लिक करूँगा। पेन टूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस लीड की वैल्यू डिफाइन करूँगा और वो है मेरी लीड की वैल्यू फॉर एग्जांपल फिफ्टी थाउजेंड, और यहाँ पे हॉट से मैं कोल्ड से इसको मैं वार्म कर दूंगा और मैं इसको सबमिट कर दूंगा। तो क्या होगा कि जो मेरी डैशबोर्ड पे जहाँ पे मैं लीड मैनेजमेंट के आपको मैंने ग्राफ बताया था, वहाँ पे ये जो वैल्यू है फिफ्टी थाउजेंड से बढ़ जाएगी। ठीक है, तो मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, डैशबोर्ड पे जाता हूँ। डैशबोर्ड पे हम जैसे ही आएंगे तो ये जो वैल्यू है विथ फिफ्टी थाउजेंड अपॉर्चुनिटी में बढ़ जाएगी। तो ये देखिए अपॉर्चुनिटी की जो वैल्यू थी वो बढ़ गई है, that is now twenty seven lakhs thirty seven thousand. Okay, तो इस तरीके से आप हर एक लीड की वैल्यू को भी ट्रैक कर सकते हैं। अब मान लीजिए हम इसी लीड पे अगेन इस प्लस पे क्लिक करता हूँ और इस पे अगर मेरे को नॉर्मल व्हाट्सअप पे मेरे को चैटिंग करना है तो मैं सिंपली इस पे क्लिक करूँगा और मैं चैट भी कर सकता हूँ। अगर मैं ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं उसके फॉलोअप अपडेट कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे उसको फॉलोअप चेंजेस अपडेट कर सकता हूँ, मैं यहीं से इस पर्टिकुलर लीड पे कोटेशन भी भेज सकता हूँ और अगर मेरी डील हुई है तो मैं इस पर इनवॉइस भी क्रिएट कर सकता हूँ। तो जैसे कि मेरे को फॉलोअप पे जाना है, फॉलोअप मैं कैसे अपडेट करूँगा मैं आपको वो बता देता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए लीड का कोई फॉलोअप है इस पर्टिकुलर लीड का, बिकॉज ये लीड मैनेजमेंट है इसलिए मैं इसको अंदर सारी चीज़ें बता रहा हूँ। तो इसका जो नेक्स्ट फॉलोअप डेट है से suppose twenty first March and the follow up time मैं यही रख देता हूँ, ठीक है। And remarks need to take follow up for payment, okay. अब मैं चाहता हूँ कि इस फॉलोअप का मेरे पास एक रिमाइंडर आए, मैं भूल सकता हूँ, हो सकता है कि मैं इस पर्टिकुलर फॉलोअप को चार बज के पाँच मिनट में भूल जाऊँ। तो मैं क्या चाहता हूँ कि मेरे पास एज एन सेल्स पर्सन इसी डेट को इक्कीस तारीख को मेरे को चार बज के पाँच मिनट में फॉलोअप लेना था। मैं चाहता हूँ इस पर्टिकुलर लीड के लिए मेरे पास एग्जैक्ट चार बजे एक फॉलोअप मैसेज आ जाए, Sandeep you need to call to X X client okay so क्या होगा, चार बजे मेरे पास नोटिफिकेशन आएगा कि आपको चार बज के पाँच मिनट पर इस लीड से फॉलोअप लेना है एंड देन सबमिट. तो आपकी जो लीड लीकेज की प्रॉब्लम है या फॉलोअप की प्रॉब्लम है एक पर्टिकुलर लीड के साथ बनी रहेगी, वो कभी भी आपको आएगी नहीं। मतलब वो जो प्रॉब्लम है वो हमेशा ख़त्म हो जाएगी, आप उसको आगे से प्रॉपरली फॉलोअप में ले सकते हैं। अब अगर आपको फॉलोअप चेंज करना है तो यहाँ पर फॉलोअप चेंज में आप जाएंगे। फॉलोअप चेंज में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या-क्या आपके फॉलोअप थे। यहाँ पे आप देखिए कि आपने क्या-क्या चेंजेस किए हैं, मतलब फॉलोअप चेंज का मतलब जो जो आपके फॉलोअप चेंजेस हुए हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि एक फॉलोअप मेरा यहाँ पे दिख रहा है ये, और इसका रिमाइंडर ये। अगर मैं उसी लीड पे एक और रिमार्क मार दूँ या एक और रिमार्क डाल दूँ तो उसकी भी मेरे को हिस्ट्री मिलती जाएगी। हिस्ट्री का मतलब कि उस पर्टिकुलर लीड पे मैंने दूसरी बार क्या फॉलोअप डाला था। अब जैसे मैंने यहाँ पे डाला तो मैंने यहाँ पे जैसे इक्कीस तारीख का डाला था, तो मैं नेक्स्ट फॉलोअप डाल देता हूँ पच्चीस तारीख का, टाइम यही है, और मेरे को इसी का पच्चीस तारीख को एक रिमाइंडर भी चाहिए। ओके एंड देन सबमिट. तो इससे होगा क्या कि मैं जो भी रिकॉर्ड अपडेट कर रहा हूँ एक पर्टिकुलर लीड पे, उस पर्टिकुलर लीड के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मेरे बॉस या एक सुपरवाइज़र को मिलती रहेगी। वो चेक कर सकते हैं कि क्या फॉलोअप है। यहाँ पे देखिए ये दूसरा फॉलोअप आ गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। जब आप इसको एक्सेल शीट में डाउनलोड करेंगे तो प्रॉपर डिटेल डेटा आएगा कि उसके अंदर आपके क्या फॉलोअप थे, आपने कब कॉल का रिमार्क डाला, कब आपका रिमाइंडर का था। तो ये सारा का सारा आप यहाँ पे फॉलोअप भी अपडेट कर सकते हैं। वापस चलते हैं लीड्स के अंदर। लीड्स के अंदर जाने के बाद जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि हमने एक फॉलोअप का रिमार्क भी अपडेट कर दिया है। अब मेरे को इस पर्टिकुलर लीड पे कोटेशन भेजना है। अगर मेरी बात हो गई है and client is interested for quotation, तो मैं सिंपली क्लिक कर सकता हूँ सेंड कोटेशन पे। सेंड कोटेशन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका एक ईमेल सेंड करने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, एक compose option, compose box open हो जाएगा। यहाँ पे आप उसकी ईमेल आईडी डाल सकते हैं। Then here you can type the subject, और यहाँ पर आप मेल बॉडी डाल सकते हैं, जो भी कंटेंट आपको डालना है वो डाल सकते हैं। और यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं आप जो भी अटैचमेंट आपको उस पर्टिकुलर लीड पे भेजना है, जैसे कि आपको कोटेशन भेजना, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब हम वापस से चलते हैं, आपने कोटेशन भी भेज दिया। अगर आपकी डील डन हो जाती है, अगर आपको लगता है कि क्लाइंट कन्वर्टेबल है और से सपोज उसने पेमेंट कर दिया है और उसका पर्टिकुलर क्लाइंट को आपको इनवॉइस भी क्रिएट करना है, तो आप यहाँ से इनवॉइस भी क्रिएट कर सकते हैं। आपको इन्फॉर्मेशन लेना होगी, जैसे कि यहाँ पर उसका name, to name, address, email ID, invoice date, due date, कोई एक्स्ट्रा नोट लगाना है आपको, आपका प्रोडक्ट डालना है, देन क्वांटिटी डालना है, देन आपको उसकी प्राइस डालनी है, देन आपको उसका टोटल ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पे, एंड देन टैक्स आ जाएगा। आप यहाँ पे रोज़ ऐड कर सकते हैं, मल्टीपल रोज़ आप ऐड कर सकते हैं, you can delete the rows, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंप्लीट लीड को मैनेज कर सकते हैं यूजिंग दिस फीचर. अच्छा, अब इसके एक बेस्ट पार्ट ये है कि अगर आपने लीड मैनेजमेंट सिस्टम आप यूज़ कर रहे हैं और इसके अंदर आपके बहुत सारे फॉलोअप हैं, उसका भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन हमने क्रिएट किया है, दैट इज़ अपॉइंटमेंट। अब जैसे मैं अपॉइंटमेंट में जाता हूँ, अभी आपको याद होगा कि मैंने 25 तारीख का एक अपॉइंटमेंट सेट किया था। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि need to need to take follow up for the payment. तो ये मेरा नेक्स्ट जो फॉलोअप है वो यहाँ पे आ गया है। तो एक सिंगल प्लेस पे आपकी जितनी भी leads हैं, जितनी भी सेल्स पर्सन की leads हैं, वो सारी की सारी आप चेक कर सकते हैं। जैसे ये 5 तारीख की आपको यहाँ पे फॉलोअप दिख रहा है, यहीं पे आपको 28 तारीख का भी फॉलोअप दिख रहा है, ये 6 तारीख का भी फॉलोअप दिख रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 तारीख का भी फॉलोअप है। तो मेरा कहने का मतलब है कि एक पर्टिकुलर लीड या मल्टीपल leads के फॉलोअप आप एक ही जगह पे देख सकते हैं as an sales head, manager या एडमिन। तो आपको टीम से बार बार बात करने की जरूरत नहीं है। अगर उन्होंने रियली कोई काम किया तो उनके सारे फॉलोअप एक ही जगह पे आप देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस लीड का आपको कोई अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये उसके रिमार्क्स डले हुए हैं, सारा का सारा कुछ यहाँ पे आपको दिख रहा है। ठीक है, तो this is how this software is you know really awesome और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉन्फ़िगरेशंस हैं uh, जिसको आप यूज़ करके आप प्रॉपरली leads को मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और देखेंगे। Till then thank you.